हेलो, नमस्कार, मैं हूं amit dixit और आप देख रहे हैं इस समय AD Education YouTube channel. TET और टीचिंग एग्जाम्स के लिए आप फ्री लेक्चर्स को यहां पर देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन दबाइएगा जिससे कि आगे के नोटिफिकेशन लेक्चर्स के आपको मिले। आज का लेक्चर इंपॉर्टेंट है तो आप ज़रूर देखें इसको। हम theories of intelligence कवर कर रहे हैं पिछले कुछ लेक्चर से और इसको कंटिन्यू करेंगे। आगे आने वाले CTET Exams के लिए या किसी भी TET exam के लिए आपको ये बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। So let's start this. So आज के इस लेक्चर में हम जिस टॉपिक को ले रहे हैं वो है, वो जो थ्योरी हम आज कवर करेंगे वो है theories of intelligence के अंतर्गत थर्सटन की थ्योरी को, थर्सटन के सिद्धांत को। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने थॉम्सन के सिद्धांत को पढ़ा था, आप उसको जरूर देखिएगा और आज भी इसे देखें और आगे भी कंटिन्यूटी में देखेंगे तो आपको काफी सारी थ्योरीज कवर हम करेंगे। Okay, so start with this. So Thurstone के सिद्धांत की बात करेंगे। इस सिद्धांत की हम बात करें तो इसको थर्सटन का समूह कारक सिद्धांत कहा जाता है। ग्रुप फैक्टर थ्योरी के नाम से ये फेमस है, थर्सटन की ग्रुप फैक्टर थ्योरी। थर्सटन की ग्रुप फैक्टर थ्योरी का जो कॉन्सेप्ट है, अगर इसको हम स्टार्ट करें, आप इसमें जो नोट्स में दिया गया है वो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लेना, वैसे पढ़ लेना, जो मैं आपको समझा रहा हूँ उस पर आप ज़्यादा ध्यान दें। तो यहाँ पर समूह कारक सिद्धांत इसको क्यों कहा जा रहा है, थर्सटन ने इसको क्यों एम्फेसाइज किया कि हाँ ये समूह कारक सिद्धांत है? Because देखो, बुद्धि को लेकर हमने इससे पहले कई बार पढ़ा है कि बुद्धि, कुछ लोग कहते हैं कि सामान्य कारकों का हमारा यूज होता है इसमें, मतलब हमारी जो जनरल intelligence है, जो कुछ ऐसे फैक्टर रहते हैं जिनसे हम बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं, जो आम से कारण होते हैं, कारक होते हैं, जहां हम अपना दिमाग लगा रहे हैं, चॉइस कर रहे हैं, निर्णय ले रहे हैं। और कुछ लोगों ने कहा कि कुछ विशिष्ट प्रकार की एबिलिटी होती है बुद्धि में जो स्पेशल टाइप की होती है। मान लीजिए कोई आर्ट्स में अच्छा है, कोई साइंस में अच्छा है, कोई मैथ्स में अच्छा है, या कोई और तरह की बुद्धि उसमें बेहतर है। तो ऐसे केस में यहाँ पर वो विशिष्ट कारकों में आ जाते हैं, जैसे कोई आर्टिस्ट में जो बुद्धि होती है, संगीतकार में होती है, तो हम उसको एक कैटेगरी दे देते हैं कि वो स्पेशल एबिलिटी टाइप की चीज़ हो जाती है। सो ये जो विशिष्ट और सामान्य का कॉन्सेप्ट हमने इससे पहले बहुत से थ्योरीज में पढ़ा है, आपने भी देखा होगा। तो ये दो चीज़ों का ही ज़्यादा एम्फेसाइज होता है थ्योरीज में हम बात करें बुद्धि से रिलेटेड, कि भाई सामान्य कारक हैं जो सामान्य चीज़ों में इस्तेमाल होती हैं हमारी बुद्धि की क्षमताएं, और विशिष्ट कारक जो किसी खास तरह की एबिलिटी होती है बुद्धि की जो सब में नहीं पाई जाती, वो आ, आ, कहीं ना कहीं किसी खास व्यक्ति में होती है, सब में अलग अलग हो सकती है, या ज़रूरी नहीं है कि आ, ये हो सकता है एक ही व्यक्ति में बहुत सारी विशिष्ट चीज़ें हों जो बुद्धि से जुड़ी हुई हैं वो उनका इस्तेमाल करता हो। तो विशिष्ट कारक के अलग अलग एंगल हैं। अब इन्होंने जो कहा है, इन्होंने इसको अलग नहीं किया। इन्होंने क्या किया थर्सटन ने, इन्होंने इसका ग्रुप बना दिया। इन्होंने कहा कि कोई सामान्य कारक की बात नहीं है, कोई विशिष्ट कारक की बात नहीं है, भाई बुद्धि अपने आप में एक यू नो कंप्लीट एलिमेंट है। तो बुद्धि में ऐसी बहुत सारी मानसिक क्रियाएं होती हैं, मेंटल एबिलिटीज होती हैं, मेंटल एक्टिविटीज होती हैं, जो कि बड़े ही स्वाभाविक रूप से चल रही होती हैं। मतलब कि जो सामान्य और विशिष्ट का जो क्लासिफिकेशन किया है कई लोगों ने, उसको इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, ये जो हमारी सामान्य क्षमताएं होती हैं बुद्धि की, जो हम सामान्य तौर पर जिन चीज़ों का यूज़ करते हैं, दिमाग में जिन बुद्धि में जितनी ताकत होती है, इसके अलावा कई बार विशिष्ट चीज़ों का यूज़ करते हैं, तो ये एक्चुअली में मिक्स्ड रहती हैं, स्वाभाविक रूप से ये मिली-जुली रहती हैं और ग्रुप में रहती हैं, जो कि ज़रूरत पड़ने पर हम इन्हें ग्रुप में इस्तेमाल कर लेते हैं और अपने किसी भी काम को कंप्लीट कर लेते हैं। और ये बात सही भी है अगर आप इसको लॉजिकली सोचेंगे। जैसे अगर हम बुद्धि की बात करें तो ये एक कंप्लीट एलिमेंट है। अगर हम बात करते हैं जैसे कि कोई व्यक्ति अगर कोई कार डिजाइन कर रहा है, सपोज अगर मैं एग्जांपल दूं आपको कि कार डिजाइन कर रहा है, तो कार बनाने में यानी कि कार डिजाइन करेगा, बनाएगा उसको, तो उसमें बहुत सारी बुद्धि की अलग-अलग क्षमताएं यूज होंगी। वहां पर वो अपनी क्रिएटिव बुद्धि का भी यूज करेगा जो रचनात्मक बुद्धि है, वहां पर वो अपने उस पक्ष का भी यूज करेगा जहां उसको लॉजिक लगाना है, वहां पर वो एनालिटिकल एबिलिटीज को यूज करेगा कि मेरे लिए क्या सही है, क्या गलत होगा, इस कार को बनाने के हिसाब से कौन सी चीजें गलत होंगी, मतलब एक तरह का डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज जो होती हैं वो होगी। और भी इसी तरह की कई चीजों का, कई तरह की जो बुद्धि की क्षमताएं हैं या हिस्से हैं उनका, उन कारकों का यूज करेगा। तो ये सब ग्रुप में हो रहा है ना। यहाँ पर जब कार बनाते समय ऐसा तो नहीं है एक ही तरह की बुद्धि एक टाइम में मतलब फोकस्ड है, वहां पर सब मिलजुल के इस्तेमाल हो रही हैं। कभी भी किसी भी चीज का सोचना है, अगर डिजाइन के बारे में सोचना है तो रचनात्मक बुद्धि के बारे में काम करने लगेगी, अगर लॉजिक लगा रहा है तो हल्के लॉजिक पर चला जाएगा वो। तो ये बहुत ही फास्ट प्रोसेस होती है जो कि बहुत ही कम समय में हो जाती है। तो इस तरह से ये जो ग्रुप फैक्टर का जो कॉन्सेप्ट निकल कर आया वो यही था समूह कारक का, कि कहीं ना कहीं ग्रुप में सारी जो शक्तियां हमारी बुद्धि की वो कारकों में जब हम काम कर रहे होते हैं तो कई कारकों में वो यूज होती हैं, कई कामों में वो यूज होती हैं। तो इनका यही कहना है कि अपने आप में अलग-अलग जो कारक मिल जाते हैं या अलग-अलग बुद्धि की क्षमताएं आप कह सकते हैं वो जो मिल जाती हैं तो समूह का निर्माण कर लेती हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति में एक अलग ही तरह की एबिलिटी आ जाती है और वो कई क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन करता है। जैसे आपने देखा है कई लोग जो एक बहुत इंटेलिजेंट व्यक्ति होते हैं वो हर तरह की क्षमता का यूज कर लेते हैं। अगर एक कार डिजाइनिंग की मैंने बात कही तो वो व्यक्ति कितना इंटेलिजेंट होगा, कितना दिमाग उसके पास होगा, वो डिजाइनिंग भी कर रहा है, उसको क्रिएट भी कर रहा है, एनालिटिक एबिलिटी का भी यूज कर रहा है, मैकेनिकल एबिलिटी का यूज, यूज कर रहा है वो, तो आप समझ सकते हैं इससे क्षमता कितनी ज्यादा है। तो कहीं ना कहीं जितनी ग्रुप में हम अपनी एबिलिटीज को यूज कर सकते हैं वही डिसाइड करता है कि हमारे अंदर कितनी क्षमता है। तो ये आपने देखा होगा और इसी तरह की ये एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं, ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हो सकते हैं। अगर हम जैसे साइंस की बात करते हैं सब्जेक्ट वाइज, तो भौतिक मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ये तीन चीज़ों को मिलाकर हम कहते हैं एक सब्जेक्ट बन रहा है और तीनों चीज़ों की एबिलिटी से कंप्लीट नॉलेज माना जाता है कि ये सब्जेक्ट आपने पास किया हुआ है, तो तीनों चीज़ों की एबिलिटी आप में होनी चाहिए। तो बेसिकली समझ में आ गया होगा, मैंने एग्जाम्पल भी आपको प्रैक्टिकल लाइफ से दिया। तो ग्रुप कैसे कारक काम करते हैं समझ में आ गया। इसी के से जुड़ी हुई कुछ यहाँ पर क्षमताएं बताई गई हैं, वो हम देखें।
तो जैसे दैशिक योग्यता होती है, जब आकृतियों को पहचान पहचानने की किसी में ज़्यादा क्षमता होती है, किसी में वर्बल एबिलिटी ज़्यादा होती है, मतलब कि विचारों में जो कुछ व्यक्त किया जाता है बोलकर, वो कोई व्यक्ति बड़ा अच्छे से समझ लेता है और पकड़ लेता है। और किसी में वर्ड फ्लुएंसी होती है, कोई शब्दों को अच्छे से यूज़ कर पाता है, जैसे राइटर्स की बात करें, उनमें शब्दों की जादूगरी होती है अपने आप में, उसको बहुत बेहतरीन यूज़ करते हैं उनको। किसी में न्यूमेरिकल एबिलिटी ज़्यादा होती है, अगर हम वैज्ञानिकों की बात करें, गणितज्ञों की बात करें। किसी में याद करने की क्षमता होती है, तो किसी में यहाँ पर निगमित तर्क अगर बात करें, सामान्यीकृत परिणामों से, मतलब जो चीज़ें पहले से प्रूफ की जा चुकी हैं उनको आ, उनको देखकर, उनको एग्जाम्पल लेकर उन चीज़ों के जरिए समस्याओं को सुलझाने की क्षमता किसी में ज़्यादा होती है। इसी तरह से समस्या समाधान की क्षमता किसी में ज़्यादा होती है। ये सारे आप देख सकते हैं लिस्ट में परपेचुअल है, जब स्थितियों और विचारों को हम सटीक रूप से समझने की योग्यता रखते हैं। कि किसी किसी में होता है ना कि हर स्थिति में वो हर चीज़ को एनालाइज कर लेता है और एक सही निर्माण कर पाता है किसी चीज़ को लेकर कि भाई इस चीज़ में ये तरीका सही रहेगा, अगर इससे चलोगे तो आपको फायदा होगा। तो ऐसी कई लोग हमें देखने मिलते हैं और जिनमें अलग अलग बुद्धियां अलग अलग तरह से काम करती हैं। और ऐसा भी पॉसिबल है कि सभी में, किसी व्यक्ति में ये सारी एबिलिटीज अपने आप में मौजूद हों, इसीलिए वो बहुत इंटेलिजेंट दिखाई देता है। तो बात समझ में आ गई, उनका जो ग्रुप फैक्टर की बात थी वो यही थी। और ये था थर्सटन का सिद्धांत, ग्रुप फैक्टर इसको कहेंगे, समूह कारक सिद्धांत। आई होप आपको समझ में आया होगा ये। आप आगे भी इस तरह के लेक्चर्स को देखें, फ्री एजुकेशन को प्रमोट करें और यहाँ भी लाभ लें और दूसरों को भी बताएं। तो लाइक शेयर जरूर करना इस वीडियो को अगर पसंद आए तो। एंड uh, इसके अलावा आप चैनल को अगर सब्सक्राइब करके अभी तक नहीं जुड़े हैं तो यहाँ पर जरूर जुड़ें, जिससे कि आप लोग आगे के नोटिफिकेशन को देख सकें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लें। Thank you very much, take care.